गुलबर्गाश शहर के मशूरों मारूफ अली हिदाया टूर्सन ट्रावल्स की जानिब से 18 जुलाई को 80 आजमीन उम्रा पर मुस्तमील ये खाफिले की रवानगी अमल में आई है 14 जुलाई को शहर के जब्बार फिंक्शन हॉल में तमाम आजमीन उम्रा के लिए एक रोजा तर्वियती कैम्प और्गनाईज किया गया था जिसमें उम्रा जाने से लेकर वापस आने तक के तमाम जरूरी अहकामाद सिकाए गया है तिस तर्वियती कैम्प के जरीए तमाम आजमीन उम्रा को टिगेट पासपोर्ट के अलावा लगेज बैग, हैंड बैग, बतोरे तौफ़ा दिया गया है 18 जुलाई को ये खाफिला हैदराबाद एरपोर्ट से रवाना हुआ और 19 जुलाई को अलीदाया टूर्सिन ट्रैवल्स के प्रॉपरेटर जनाम मुहमद मौला आली की निगरानी में तमाम लोग उम्रा की साहदत हासिल किया है और इन तमाम आजमिन उम्रा को दूसरा उम्रा मजजिद जुराना से कराया गया है और दीगर तमाम जियारतें करवाई गई और ये खाफिला मदिना मौनवरा की हाजरी के बाद 1 अगस्ट को इंडिया रवाना होगा अलहिदाया टूर्सन ट्रावल्स के प्रोपराटर मौला अली ने इस खाफिले की तमाम डेटल बताते हुए कहा 15 अगस्ट 3 सेप्टमबर और 14 अक्टोबर को नए गुरुप रवाना होने वाले हैं